दोस्तों अगर आप भी railway group D payment refund 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन करने जा रहे हैं और आपके साथ भी ऐसा एरर आ रहा है कि आपके आधार कार्ड के जगह पर मात्र यहाँ पर जीरो आ रहा है, तो आप इस वीडियो को यहाँ पर ज़रूर देखिएगा। किन किन लोगों का सबसे पहले ये कमेंट करके हमें बताइए कि किन किन लोगों का आधार नंबर यहाँ पर जीरो आ रहा है और किन किन लोगों का आधार नंबर के जगह पर यहाँ पर पूरा ब्लैंक आ रहा है, ये आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताने वाले हैं कि ये आपका आधार नंबर के स्थान पर जीरो क्यों आ रहा है और आखिर दोस्तों अगर आपका ये आधार नंबर के जगह पर जीरो आ रहा है तो आप इसको सुधार कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। अगर आप सुधार नहीं कर सकते तो आपका पैसा कैसे आएगा, पैसा कैसे आएगा या फिर पैसा के लिए इसमें हम आवेदन कर सकते हैं या फिर नहीं, सारी जानकारी दोस्तों आपको हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों यहाँ पर पूरा इन्फॉर्मेशन हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर अगर बैंक डिटेल का सारा जानकारी अगर आपको चाहिए कि आपको ये रेलवे ग्रुप डी का फी रिफंड कैसे करना है तो उसके लिए गूगल पर सर्च करना होगा online process dot com. First पर आपको वेबसाइट जो मिलेगा उसको आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पर सर्च बॉक्स में यहाँ पर रेलवे ग्रुप डी यहाँ पर सर्च कीजिएगा पेमेंट रिफंड। यहाँ पर दोस्तों नीचे यहाँ पर आपको लेटेस्ट अपडेट में railway group D payment refund 2023 direct link, ये लिंक मिल जाएगा। ऐसे मैं डिस्क्रिप्शन में ये लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप यहाँ पर आ जाइएगा। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पर आपको पूरी जानकारी बताई गई है। साथ ही साथ कैसे पेमेंट का रिफंड करना है उसके लिए पूरा यहाँ पर इस वीडियो में प्रोसेस बताया हुआ, तो आप इस वीडियो को देख करके कंप्लीट जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों डायरेक्ट आप Click Here पर क्लिक कीजिएगा तो आपसे यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ मांगा जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ को फिलअप करके आप यहाँ पर पहुँच जाइएगा। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ कैप्चा को फिलअप करना है, सबमिट पर क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे लोगों का यहाँ पर आधार नंबर तो फिलअप है, यहाँ पर दोस्तों 12 डिजिट का यहाँ पर आधार नंबर फिलअप है। वो जिनका यहाँ पर आधार नंबर फिलअप है वो लोग यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर ले रहे हैं इजली। यहाँ पर अपना ना बैंक का नाम, यहाँ पर दोस्तों अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड और किस कौन सा बैंक है ये सारा डिटेल फिलअप करके ये टिक करके सबमिट पर क्लिक कर रहे हैं, उनका फॉर्म फिलअप हो जा रहा है। लेकिन दोस्तों बहुत सारे लोगों का ऐसा है कि यहाँ पर ये प्रॉब्लम आ रहा है कि आधार नंबर के जगह पर मात्र यहाँ पर जीरो आ रहा है। अगर आपके साथ भी ऐसा आ रहा है तो आप समझिए कि ये क्यों आ रहा है, क्योंकि दोस्तों ये यहाँ पर आपका ये इस वजह से आ रहा है कि जब आप ऑनलाइन आवेदन फॉर्म फिलअप हो रहा था उस टाइम आपने यहाँ पर आधार नंबर को फिलअप नहीं किया था। जब वहाँ पर फॉर्म फिलअप करते वक्त एक ऑप्शन आ रहा था आधार नंबर यस या नो, अगर आपने वहाँ पर नो पर टिक किया होगा तो आपका ये आधार नंबर ऐसे ही आएगा। आप यहाँ पर यहाँ पर एक बार आप उस टाइम का प्रिंट का रिसिप्ट निकालिए जो फॉर्म फिलअप किया हुआ था, उसमें आप चेक कीजिए। चेक करके हमें कमेंट करके बताइए कि आप उस टाइम आधार नंबर फिलअप किए थे या फिर नहीं। अगर दोस्तों फिलअप किए थे फिर भी दोस्तों यहाँ पर आपका आधार नंबर जीरो आ रहा है, तब पर भी आप हमें कमेंट करके बताइए, क्योंकि दोस्तों मैंने यहाँ पर एक चेक किया था, उनका यहाँ पर आधार नंबर वहाँ पर फिलअप नहीं किया गया था और यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आपका इसी वजह से नहीं शो कर रहा है। तो आपको मैंने क्लियर बताया कि ये आधार नंबर क्यों नहीं आपका यहाँ पर शो कर रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों बात आती है कि बाय द वे अगर आधार नंबर नहीं शो कर रहा है तो हम इस ये फॉर्म को फिल कर सकते हैं या फिर नहीं। तो मैं यहाँ पर दोस्तों आपको पूरी जानकारी बता देना चाहता हूँ कि आप ये फॉर्म को फिल नहीं कर सकते। हो सकता है कि आगे चल करके ये आधार नंबर फिर से फिलअप करने का आपको ऑप्शन दे, लेकिन दोस्तों अभी तक यानी दोस्तों आज यहाँ पर चौदह तारीख है, आज ये फॉर्म स्टार्ट हुआ है, तो अभी तक आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं, अभी तक आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो ये थी छोटी सी अपडेट दोस्तों आपको इस वीडियो में। बहुत सारे लोगों का एक और क्वेश्चन आएगा कि जिसमें स्टार मार्क नहीं रहता है उसको फिलअप करना कोई ज़रूरी नहीं है, फिर क्यों यहाँ पर आ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं सब में स्टार मार्क है, अगर आप ये स्टार मार्क रहता है तभी आपको ये फिलअप करना रहता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ये स्टार मार्क नहीं है, फिर भी दोस्तों यहाँ पर ये एरर आ रहा है। हो सकता है कि ये सर्वर का भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो आप हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके मन में क्या आ रहा है, ये क्यों नहीं यहाँ पर ये शो कर रहा है, ये आप हमें भी कॉमेंट करके जरूर बता सकते हैं। यही तो छोटी सी अपडेट दोस्तों आपको इस वीडियो में। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करना मत भूलिएगा। ये मिलता है फिर अगले वीडियो में एक नए नेक्स्ट टॉपिक के साथ।